हेलो गाइस, आज हम लोग नेक्स्ट नेम रिएक्शन डिस्कस करने जा रहे हैं जो है Stephens Named Reaction. सबसे पहले हम जानेंगे कि Stephen's Named Reaction होता क्या है। तो it is it is method of preparation of aldehyde of aldehydes from nitrile. Stephen's reaction nitriles के द्वारा एल्डिहाइड्स का प्रिपरेशन का एक मेथड है, जिसमें हम लोग जानेंगे कि कैसे एल्डिहाइड्स का प्रिपरेशन हम लोग एल्के नाइट्राइल्स के द्वारा करते हैं। आइए इसके रिएक्शंस के बारे में जानते हैं। जैसे R C triple bond N, ये क्या है हमारा एल्केन नाइट्राइल। एल्केन नाइट्राइल, इसका रिएक्शन हम लोग कराएंगे S N C L two plus H C L, जहां पे हमारा फॉर्मेशन होगा इमाइन, इमीन का फॉर्मेशन होगा। कभी भी carbon double bond N H, N H के साथ डबल बॉन्डेड कार्बन रहेगा तो उसको हम लोग इमीन का नेम देते हैं। प्लस इसका हम लोग क्या करेंगे, हाइड्रोलिसिस। जब आप हाइड्रोलिसिस कराएंगे, hydrolysis in the acidic medium. अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए नाइट्राइल्स में एक बॉन्ड टूटा, एक बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ पे NH आया। अब जब हाइड्रोलिसिस कराएंगे, हाइड्रोलिसिस O H और H, यहाँ पे क्या होगा, इसके दो बॉन्ड्स यहाँ से टूट जाएंगे। अब आप देखिए ऑक्सीजन आके इस कार्बन के साथ अटैच हो जाएगा और ENH के साथ ये दोनों नाइट्रोजन, सॉरी ये दोनों हाइड्रोजन अटैच हो जाएंगे। तो जब ये R C single bond H, oxygen carbon के साथ प्लस नाइट्रोजन, एक हाइड्रोजन दो हाइड्रोजन इधर आ गया, तो यहाँ पे क्या मिला, अमोनिया। तो ये हमारा क्या हो गया, एल्डिहाइड, एल्डिहाइड प्लस अमोनिया का फॉर्मेशन होता है। गाइस, इस रिएक्शन को Stephen's Reduction Reaction करते हैं। आइए थोड़ा इसके मैकेनिज्म के बारे में डिस्कस करते हैं कि ये रिएक्शन कैसे होता है। यहाँ पे देखिए हमारे पास S N C L two है, हमारे पास S N C L two है, जहां पे एस एन प्लस टू के S N plus two oxidation state में है, जहां पे एस एन किसमें, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में। यहाँ पे एस एन क्या करेगा, एस एन टू प्लस अपना दो इलेक्ट्रॉन लॉस करके एस एन फोर प्लस के फॉर्म में जाएगा और एस एन फोर प्लस के फॉर्म में जाएगा। अब ये देखिए यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, दो इलेक्ट्रॉन आ गया। अब ये पूरा गेम अब दो इलेक्ट्रॉन के बेस पे डिपेंड करे। अब हमारे पास क्या है, nitrile R C triple bond N. जब आप इसको एक्टिवेट करेंगे तो यहाँ पे क्या है, carbon is more electronegative than carbon, so nitrogen क्या करेगा, अपना इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर लेगा। तो जब नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा तो यहाँ पे nitrogen contain partial negative and carbon contain partial positive charge. अब देखिए हमारे पास क्या है, दो इलेक्ट्रॉन है। अब ये दो इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, इस कार्बन के ऊपर क्या करेंगे, अटैक कर देंगे। जैसे ही इस कार्बन पे अटैक करेंगे तो नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगा, आर सी, यहाँ पे देखिए ये बॉन्ड टूट गया, डबल बॉन्ड नाइट्रोजन, क्योंकि नाइट्रोजन ने दो इलेक्ट्रॉन अपने तरफ खींचा तो नाइट्रोजन के ऊपर निगेटिव चार्ज। अब यहाँ पे देखिए ये दो कार्बन, कार्बन के ऊपर दो इलेक्ट्रॉन आ गए तो कार्बन आल्सो भी कंटेन निगेटिव चार्ज। क्यों? क्योंकि कार्बन के ऊपर क्या हो, दो इलेक्ट्रॉन कार्बन ने गेन किया है। अब यहाँ पे देखिए, अब हमारे पास C negative and nitrogen contain negative charge. अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, अब हमारे पास एच सी एल, हमारे पास क्या है, एच सी एल। अब यहाँ पे देखिए एच सी एल को हम लोग दो मोल लेंगे। अब जब दो मोल एच सी एल लेंगे तो क्या करें, यहाँ से क्या होगा, दो एच प्लस रिलीज होगा। जब दो मोल एच सी एल लेंगे तो दो मोल एच प्लस रिलीज होगा, तो एक एच प्लस इधर, एक एच प्लस इधर, ये दोनों क्या करेंगे, कार्बन पे जाके एक नाइट्रोजन पे जाके अटैच हो जाएगा। तो हमें क्या मिलेगा, R C N H double bond N H. ये देखिए किसका फॉर्मेशन हुआ, इमाइन का। अब देखिए ये इमाइन यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे देखिए अब इसको Stephen's Reduction Reaction भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, Stephen's reduction reaction. Stephen's reduction reaction इसको क्यों कहते हैं, क्योंकि आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो नाइट्राइल ग्रुप है, यहाँ पे नाइट्राइल कार्बन क्या है, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर रहा है। तो हमें मालूम है the tendency, the tendency to accept electron, accept electron called reduction, called reduction. So it is called Stephen's reduction reaction. Next अगर हम लोग कुछ एग्जांपल्स की बात कर लेते हैं, जैसे अगर हम लोग यहाँ पे C S three C triple bond N, यहाँ पे देखिए ये हमारे पास क्या है, नाइट्राइल ग्रुप है। अगर इसकी नेमिंग की बात करें तो इसे हम लोग कह सकते हैं एसिटो नाइट्राइल। ये हमारे पास क्या है, एसिटो नाइट्राइल है। इसी को हम लोग इथेन नाइट्राइल भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, इथेन नाइट्राइल। अब यहाँ पे देखिए, अब इसका रिएक्शन हम लोग किसके साथ कराएँगे, S N C L two plus H C L. जब S N C L two H C L, अब आप दिमाग में हमारे क्या है कि ये बॉन्ड का टूटेगा। इस बॉन्ड को जब तोड़ेंगे तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन कार्बन से अटैच हो जाएगा, एक नाइट्रोजन से अटैच हो जाएगा। यहाँ पे क्या होता है, इमीन्स का फॉर्मेशन होता है। तो C S three C H double bond N H, ये क्या हो गया, इमीन हो गया। अब इसका हम क्या करेंगे, हाइड्रोलिसिस करा देंगे। अब इसका हम क्या करेंगे, हाइड्रोलिसिस और एसिडिक मीडियम में हाइड्रोलिसिस कराएँगे, किसमें, एसिडिक मीडियम में।
जैसे ही हाइड्रोलिसिस कराएंगे ऑक्सीजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन, ये बॉन्ड दोनों टूट जाएंगे और यहाँ पे अटैच, तो हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ पे हमें मिल जाएगा C H three C single bond H double bond O. ये हमारे पास क्या होगा, एसिटल्डिहाइड, एसिटल्डिहाइड। यहाँ पे हमें एसिटल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो गया। फ्रेंड्स, ये रहा रिएक्शन ऑफ स्टीफेंस।